इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं और आपको पूरी और सही जानकारी देने वाले हैं uprise D3 60k capsule के बारे में। आज हम जानेंगे कौन सी समस्या होने पर इसका यूज़ किया जाता है, इसके डोज किस प्रकार से लेने चाहिए, इसको लेने के बाद कौन-कौन से साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या होता है और ये दवा शरीर में किस प्रकार से काम करने वाली है। सबसे पहले हम आपको बता देते हैं इस टैबलेट में यूज़ होने वाले साल्ट कंपोजिशन के बारे में। तो इस टैबलेट के अंदर विटामिन D3 sixty thousand I U के रूप में पाया जाता है। बात करें इसके ब्रांड की तो इसको एल्केम लेबोरेटरीज लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है, जो कि अपने आप में बहुत ही अच्छा ब्रांड है। आपको बता दें कि हम अपने चैनल पर इस दवाई का कोई प्रमोशन नहीं कर रहे हैं, ना इसकी जानकारी देने के लिए हमने किसी कंपनी ब्रांड से कोई प्रमोशन चार्ज लिया है। हम बिल्कुल फ्री में इस दवाई का आपको पूरी और सही जानकारी हिंदी में देने वाले हैं। बात करें इसके यूजेस की, फ़ायदे की, तो विटामिन डी की कमी का इलाज के लिए इसका यूज़ किया जाता है। आमतौर पर आपका शरीर धूप से विटामिन डी बनाता है, लेकिन अगर आपके शरीर में इसकी पर्याप्त मात्रा उपलब्ध नहीं है तो यह दवा आपको सप्लीमेंट के रूप में दी जाएगी। आपको बता दें कि ये हफ्ते में सिर्फ एक ही कैप्सूल दिया जाता है। फ़ायदे प्राप्त करने के लिए इसे नियमित रूप से लेता रहना चाहिए, जैसे डॉक्टर बताएं उसी प्रकार से लेना है। हो सकता है कि इसके असर पर आपका ध्यान ना जाए, लेकिन अपनी हड्डियों की सुरक्षा के लिए इसे लेते रहें, जैसे डॉक्टर बताएं उसी प्रकार से लेते रहें। इसके अलावा यह आपकी इम्यूनिटी को बढ़ा सकता है और विभिन्न इन्फेक्शन से लड़ने के लिए शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है। बात करें इस कैप्सूल के साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो आपको बता दें कि इस दवा से होने वाले अधिकांश साइड इफ़ेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है और नियमित रूप से दवा का सेवन करने से साइड इफ़ेक्ट अपने आप ही समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफ़ेक्ट बने रहते हैं, लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। और साइड इफ़ेक्ट इसका कोई आम साइड इफ़ेक्ट आज तक देखा ही नहीं गया है। बात करें इसके इस्तेमाल की तो इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। अपनी मनमर्जी से या ओवरडोज इसका बिल्कुल ना लें, वरना आपको फ़ायदे की जगह बहुत ज़्यादा नुकसान भी हो सकता है। वैसे मैंने आपको बता दिया कि हफ्ते में इस ये एक ही कैप्सूल यूज़ किया जाता है, बाकी जैसे आपके डॉक्टर बताएं उसी प्रकार से आपको इस्तेमाल करना है। आपको इस कैप्सूल के बारे में यानी uprise D three D three sixty K tab capsule के बारे में जानकारी हमारे द्वारा दी गई थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर करें ताकि और लोगों को भी इस कैप्सूल के बारे में पूरी और सही जानकारी मिल सके। वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। हम अपने चैनल पर सभी प्रकार की दवाइयों की बिल्कुल फ्री में हिंदी में जानकारी आपके लिए लेकर आते रहते हैं। अब भी आप भी चाहते हैं सभी प्रकार की दवाइयों की जानकारी बिल्कुल फ्री में और सही पाना तो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। हम आपसे बहुत ही जल्दी मिलेंगे एक और नई दवाई की नई जानकारी के साथ। Thank you so much.